संगीत की दुनिया को जानने व पहचानने वाले सभी श्रोता साथियों को मेरा नमस्कार। श्रोताओं, अब समय कुछ ऐसा चल पड़ा है कि दिल को छू लेने वाले गीतों का कारवां रुक सा गया है। अब गीत वह प्रेम, मधुरता, चंचलता एवं विरह वेदना को नहीं दर्शा पाते हैं जिन्हें पुराने गीतों में सहजता से देखा जा सकता था। ऐसे ही कुछ संगीतों की श्रेणी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं।
चाहूंगा मैं तुझे सांझ,
यह गीत 1964 में आई दोस्ती मूवी का है। मोहम्मद रफ़ी ने इस गीत को इतनी करुणामयी आवाज़ें दी हैं कि सुनकर रोने का मन करता है। इस गीत को मजरूह सुल्तानपुरी ने अपनी लेखनी से लिखा है एवं सुर Sangam की अद्भुत जोड़ी लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने धुनें दी हैं। दोस्ती मूवी का केवल यह गीत ही नहीं बल्कि अन्य 5 गीत भी संगीत की दुनिया के लिए अद्भुत then है।
दर्द भी तू चैन भी तू,
श्रोताओं, पहले यह गीत मूवी में से हटाया जा रहा था क्योंकि इस गीत की धुनें निर्माताओं को पसंद नहीं आई थी, लेकिन लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने जब मोहम्मद रफ़ी को इस गीत की धुनें सुनाई तो वे इस गीत को गाने के लिए एक्साइटेड हो गए। उन्होंने कहा, जिस गीत को आप रिजेक्ट करने की बात कर रहे हैं, मेरी समझ में वह गीत सुपरहिट साबित होगा। और हुआ भी कुछ ऐसा ही। दशकों बीत गए लेकिन यह गीत कभी भी पुराना नहीं हुआ।
मेरे यार तुझको बार बार।
जहां आज के सिंगर भद्दे गीतों से कई लाखों करोड़ों रुपए कमा लेते हैं, वहीं कहा जाता है कि लाखों करोड़ों लोगों के दिलों में जगह बनाने वाले इन अमर गीतों को गाने के लिए मोहम्मद रफ़ी ने मात्र 1 रुपए की फीस ली थी। मोहम्मद रफ़ी की आवाज़ों एवं दोनों किशोर कुमारों के अभिनय ने दर्शकों व श्रोताओं के मस्तिष्क पर एक अमिट छवि छोड़ दी। आप मोहम्मद रफ़ी व उनके इन गीतों के बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट करके अवश्य बताएं। धन्यवाद।
चाहूंगा मैं तुझे, मेरी दोस्ती मेरा प्यार।